जय हिंद, नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। आज इस सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं eo ro exam के बारे में। eo ro exam के अंदर क्या कट ऑफ रह सकती है, क्या पेपर का लेवल रहा है, फर्स्ट पेपर में, सेकंड पेपर में, पार्ट फर्स्ट सेकंड किस में कौन सा ज़्यादा रहा है, क्या कम रहा है, और आपका सिलेक्शन हो जाए तो आप भगवान से दुआ करना कि हमारा सिलेक्शन हो गया, इतनी पोस्ट कम थी तो भी, और नहीं हुए तो भी आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं, आगामी और भर्तियां आएगी रहेगी और इस हिसाब से हम निरंतर तैयारी करते रहेंगे। आप सभी के लिए O R Jat application free test series लेकर आया, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। और भी इंफॉर्मेशन के लिए आपको टेलीग्राम पे जुड़ना है, ओ आर जाट नाम टेलीग्राम चैनल है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। देखिएगा, हम बात करते हैं अनुमानित कट ऑफ के बारे में। कट ऑफ क्या जा सकती है, पेपर का लेवल कैसा है, क्या अटेंडेंस रही है, कितने फॉर्म भरे गए हैं, ये सारी जानकारी देख लेंगे इसके अंदर, और क्या एक सीट पर कितना क्या रेशियो रहेगा। देखिएगा eo ro exam 2023 का अनुमानित कट ऑफ हम देख सकते हैं। देखिएगा, अब सबसे पहले मैं आपको आपके सामने बात करता हूं पेपर का लेवल के बारे में। पेपर का level first paper, first shift, second shift दोनों का पेपर की बात करें तो आपका फर्स्ट पेपर के अंदर फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर हुआ उसके अंदर पार्ट ए जो एक से लेके अस्सी तक जो क्वेश्चन थे वो बिल्कुल ही सरल थे। आज तक आए हुए प्रश्न आए थे सभी के सभी, ज़्यादातर मान के चलो इसमें से। और पार्ट बी है जो भी आपका नॉर्मल था, मीडियम मान सकते हैं, ज़्यादा हाई लेवल भी नहीं पूछा, ज़्यादा लो लेवल भी नहीं पूछा। सुभाष चारण सर ने जो आपके यूट्यूब चैनल पे करवाया वो सारा कंटेंट इसके अंदर पूछा गया है, आप देख सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं सेकंड शिफ्ट की। सेकंड शिफ्ट के अंदर जीके का पार्ट है जो आपका नॉर्मल मीडियम साइज का रहा है, जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इतना हार्ड भी नहीं था, ज़्यादा ईजी भी नहीं था, मीडियम था। और सेकंड पार्ट जो बी पार्ट है इक्यासी से लेके 120 तक जितने भी प्रश्न थे वो आपके सरल थे, बिल्कुल सरल थे। और अभी इसके बात करते हैं क्या अटेंडेंस क्या रही थी। अटेंडेंस की बात करें, देखिएगा अटेंडेंस अटेंडेंस आपकी रही थी इसके अंदर वो रही थी आपकी, देख सकते हैं अटेंडेंस कुल पैंसठ परसेंट अटेंड किया था स्टूडेंट, इतने ही विजिट कर पाए और जो पोस्टें कम थी उसकी वजह से सारे स्टूडेंट गए भी नहीं थे। देखिएगा कुल पोस्टें आपको पता है पहले सतहत्तर पोस्ट आई थी, उसके बाद आपकी सत्ताईस पोस्टें बढ़ी थी। बीच में एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था जिसके माध्यम से आपको बताया गया था कि सत्ताईस पोस्टें पोस्टें और बढ़ गई है। टोटल पोस्टें थी एक सौ चार। इसके रिगार्डिंग आपको फॉर्म मिले थे, आपको सरकार को फॉर्म मिले थे चार लाख साठ हज़ार समथिंग। ये करेक्ट आंकड़ा नहीं बोल सकता मैं, हज़ार दो हज़ार कम ज़्यादा हो सकता है, मैं अनुमानित यहाँ पे बता रहा हूँ, मुझे कंफर्म याद नहीं है, लेकिन चार लाख साठ हज़ार जहाँ तक मुझे ध्यान में है। और पैंसठ परसेंट अटेंडेंस की बात करें तो करीबन तीन लाख अभ्यर्थियों ने यहाँ पे पेपर में भाग लिया था। तीन लाख अभ्यर्थियों ने भाग लिया है, पर एक सीट पर बात करें कितने कैंडिडेट बैठे हैं, तीन हज़ार के समथिंग एक सीट पर अभ्यर्थी बैठे हैं। आप पेपर के अंदर देख सकते हैं एक सीट पर तीन हज़ार का वादा है, देख सकते हैं मैं मैं जीतूंगा मैं जीतूंगा, देख सकते हैं कितनी कट ऑफ जा सकती है, आपको पता ही लग गया होगा। और बात करें इसके अंदर कट ऑफ की, अब फाइनली कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं। कट ऑफ आपकी क्या जाएगी, देखिएगा, मैं यहाँ पे प्रश्नों के आधारित पर कट ऑफ यहाँ पे बता रहा हूँ, आप झगड़िए मत, कितनी जाएगी क्या होगी वो थोड़े दिन में आपके सामने रिजल्ट भी आ जाएगा और आपको सबको पता ही लग जाएगा। फिर भी मैं मेरी ओर से बता देता हूँ, आपको देख सकते हैं आप। जनरल की कट ऑफ की मैं बात करूँ तो आपकी निन्यानवे से लेके एक सौ एक के बीच जो प्रश्न अटेम्प्ट किए हैं सही सही उनका सिलेक्शन होने का पूरा वादा है। और मुझे नहीं लगता किसी ने छोड़ा होगा, एक सौ दस पार तो करके आया ही है, क्योंकि इतने प्रश्न ईजी थे। और इसके अंदर बात करें ओबीसी की, ओबीसी की चौरानवे से लेकर छियानवे तक जाएगी, ये देख सकते हैं। ये ईडब्ल्यूएस की बात करें बानवे से पचानवे की इतनी कट ऑफ हाई जाएगी, क्योंकि आप देख सकते हैं एक सीट पर तीन हज़ार अभ्यर्थी बैठे हैं, बहुत होते हैं भैया एक सीट पर तीन हज़ार अभ्यर्थी। आपको पता है गांव के अंदर सरपंच होते हैं वो तीन चार खड़े होते हैं, एक सीट पर तीन चार लोग होते हैं, उनको विजिट करना होता है तो भी वो जीत नहीं पाते, कई कई बार ऐसी होती है कंडीशन। तो यहाँ पे तो देख सकते हैं। फिर भी अब बात करते हैं एमबीसी की, एमबीसी की आपका नब्बे से लेकर बानवे तिरानवे तक हो जाएगा। एससी की बात करते हैं अट्ठासी से नब्बे, एसटी की बात करते हैं पिचासी से अट्ठासी नब्बे के बीच बीच लगभग हो ही जाएगा। एसटी की, एसटी के कैंडिडेट भी अभी काफ़ी सारे पढ़ने लग गए हैं, तो उस हिसाब से मान सकते हैं। और अलग अलग कैटेगरी का अलग अलग आपने देख सकते हैं जो पोस्ट हैं, अलग अलग नोटिफिकेशन के अंदर जाके देख सकते हैं। फिर भी आपको कोई डाउट लगे तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी ये आपको कट ऑफ कैसी रही लगी है आपको एक बार कमेंट करके बताइएगा। और ओ आर जाट नाम से टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको ऑथेंटिक जानकारी के साथ और भी इंफॉर्मेशन डेली क्विजेज वगैरह मिलती रहती है। और फ्री टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए आपको O R Jat application download करना, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगा लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।